नमस्कार, स्वागत है झारखंड की फटाफट ताजा बड़ी खबरों में। पहली बड़ी खबर, झारखंड में 25 मई से 28 मई तक बारिश का अलर्ट। झारखंड में मौसम विभाग ने 25 से लेकर 28 मई तक बारिश और तेज हवाओं को लेकर चेतावनी जारी की है। खबरों की माने तो मौसम विभाग के अनुसार झारखंड के कई इलाकों में बारिश की संभावना है। वहीं 25 मई से 27 मई तक झारखंड के उत्तर पूर्वी, दक्षिणी और मध्य इलाकों में कई जगहों पर गर्जन के साथ तेज हवाओं का प्रभाव होगा। साथ ही वज्रपात की भी संभावना है। खबर है कि इस दौरान हवा की रफ्तार 40 से 50 किलोमीटर प्रति घंटे के बीच होगी। वहीं 28 मई को झारखंड के उत्तर पूर्वी, दक्षिणी और मध्य इलाकों में गर्जन के साथ तेज हवाओं का असर होगा। इस दिन हवा की रफ्तार 30 से 40 किलोमीटर प्रति घंटे रहने की संभावना है। बता दें कि मौसम विभाग की माने तो झारखंड में 30 मई तक बारिश के आसार बने हुए हैं। एक जून से लागू हो रहे हैं नए नियम। ड्राइविंग लाइसेंस बनवाने के लिए अब नहीं जाना होगा आरटीओ ऑफिस। ड्राइविंग लाइसेंस बनवाने के लिए अब क्षेत्रीय परिवहन कार्यालयों में टेस्ट देने की जरूरत नहीं होगी। खबरों की माने तो केंद्र सरकार ने ड्राइविंग लाइसेंस बनवाने की प्रक्रिया में अहम बदलाव कर दिया है। दरअसल भारत में ड्राइविंग लाइसेंस प्राप्त करने के लिए सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय ने एक जून से प्रभावी नए नियम लागू किए हैं। नए नियमों के अनुसार आवेदन की प्रक्रिया को आसान बना दिया गया है। पर्यावरण और लोगों की सुरक्षा का ध्यान रखते हुए जुर्माने की रकम और फीस में भी बड़े बदलाव किए गए हैं। बता दें कि 1 जून 2024 से अब आप सरकारी आरटीओ कार्यालयों के बजाय निजी ड्राइविंग प्रशिक्षण केंद्रों पर ड्राइविंग टेस्ट दे सकते हैं। ये प्राइवेट सेंटर टेस्ट आयोजित करने और लाइसेंस पाने के लिए योग्यता प्रमाण पत्र जारी करने के लिए अधिकृत होंगे। रेलवे में निकली असिस्टेंट लोको पायलट और ट्रेन मैनेजर के पदों पर बम्पर भर्तियां। दक्षिण पूर्व रेलवे यानी एसईआर ने सहायक लोको पायलट और ट्रेन प्रबंधक के पद के लिए एक अधिसूचना जारी की है, जिसके लिए उम्मीदवार आधिकारिक site R R C S C R dot C O dot I N पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। इन पदों पर आवेदन करने की अंतिम तिथि 12 जून 2024 है। बता दें कि इन पदों के लिए आवेदन प्रक्रिया जारी है। इस भर्ती अभियान के तहत दक्षिण पूर्व रेलवे में सहायक लोको पायलट यानी एएलपी के कुल आठ पद और ट्रेन मैनेजर के 375 पद भरे जाएंगे। नोटिफिकेशन के अनुसार असिस्टेंट लोको पायलट के पद पर आवेदन करने वाले उम्मीदवार को देश के किसी भी मान्यता प्राप्त बोर्ड से दसवीं कक्षा उत्तीर्ण होना चाहिए। इसके अलावा उम्मीदवार के पास संबंधित ट्रेड में आईटीआई सर्टिफिकेट भी होना चाहिए। वहीं ट्रेन मैनेजर के पद पर आवेदन करने वाले उम्मीदवार को ग्रेजुएट होना चाहिए। इस रेलवे भर्ती अभियान के लिए आवेदन करने वाले उम्मीदवारों की आयु 18 वर्ष से 42 वर्ष के बीच होनी चाहिए, लेकिन ओबीसी, एससी, एसटी वर्ग के उम्मीदवारों को ऊपरी आयु सीमा में छूट दी जाएगी।